बेदाग दमकती त्वचा हर कोई चाहता है, हर कोई ये सोचता है कि उनकी त्वचा खूबसूरत हो, चेहरे पे दाग धब्बे ना हो, किसी प्रकार का स्किन प्रॉब्लम ना हो। क्या आप भी चाहते हैं कि आपकी त्वचा फ्रेश और खूबसूरत दिखे? कुछ लोग अपने फेस को सुंदर दिखाने के लिए तरह तरह का ब्यूटी प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं जो आपके फेस को बिल्कुल खराब कर देता है। तो अगर आप अपने खूबसूरती को निखारना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाला है। इस होम रेमेडी को मैं कैसे तैयार की हूँ, किस तरीके से बनाई हूँ, अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो पर बने रहिए, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी कि किस तरीके से मैं इसे तैयार की हूँ। अगर आप इसे यूज करना शुरू कर देते हैं तो आपके फेस के रंगत ही बदल जाएगा। चलिए देख लेते हैं कि किस तरीके से इसे बनाना है। इस होम रेमेडी को बनाने के लिए आपको दही की जरूरत पड़ेगी। अक्सर जब हम घर पे दही बनाते हैं तो इस तरीके से पतला बन के तैयार होता है। तो मैं किस तरीके से इस दही को गाढ़ा करती हूँ, किस तरीके से बनाती हूँ, तो मेरा तरीका है मैं किस तरीके से इस पतले दही को गाढ़ा करती हूँ। तो मैं क्या करती हूँ कि एक छन्नी में दो से तीन चम्मच दही लेकर उसमें नीचे गिलास करके रख देती हूँ। दही में जितना एक्स्ट्रा पानी होता है आसानी से निकल जाता है और जो ऊपर का मोटा गाढ़ा दही बचता है उसे मैं यूज करती हूँ। जब इस तरीके से पतला दही आप अपने फेस पे लगाएंगे तो आसानी से लग नहीं पाएगा, बिल्कुल पतला पैक बन के तैयार होगा। तो मेरा ट्रिक है, अगर आप लोग को अच्छा लगे तो इसे फॉलो कर सकते हैं। आपको जितना दही की आवश्यकता हो उतना लेकर आप छन्नी में रख दीजिए, नीचे कोई कटोरी रख दीजिए या गिलास रख के उसे आधा घंटा के लिए छोड़ दीजिए। आधा घंटा जब रखेंगे तो उसमें दही में जो एक्स्ट्रा पानी होगा आसानी से निकल जाएगा। आप लोग देख सकते हैं कि कितना गाढ़ा दही तैयार हुआ है। तो मेरा तरीका है, आप लोग को अच्छा लगा हो तो इस तरीके से आप पतले दही को गाढ़ा बना सकते हैं। तो आपको क्या करना है कि एक साफ बाउल में आप दो चम्मच दही ले लीजिए, जितना आपको आवश्यकता हो, दो चम्मच तीन चम्मच, मैं दो चम्मच ले रही हूँ। अच्छे से इसे मिला लेना है, थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर में आ जाए। उसके बाद आपको यूज करना है नींबू, ठीक है। अगर आपके स्किन को नींबू ना सूट करता हो तो आप इसके जगह पर थोड़ा सा शहद का यूज कर सकते हैं या तो टमाटर के रस का भी यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर इस होम रेमेडी को बनाने के लिए आप नींबू का यूज करते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मेरे फेस पे नींबू सूट करता है तो मैं नींबू का यूज कर रही हूँ। अगर आप कभी अपने फेस पे होम रेमेडी का यूज नहीं किए हैं तो इस तरीके से थोड़ा सा बनाकर आप अपने नेक पे लगा लीजिए। अगर वहाँ का स्किन रेड नहीं होता है तो आप अपने पूरे फेस पे लगा सकते हैं। अच्छे से स्पून से मिला लेना है। अभी आप लोग देख सकते हैं कि बिल्कुल गाढ़ा क्रीमी टेक्सचर में बन के तैयार हो गया है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे फेस पे लगाना कैसे है। कुछ भी अपने फेस पे लगाने से पहले मैं अपने फेस को क्लीन करती हूँ। हर बार आप लोग देखते हैं कि मैं बिना फेस को क्लीन किए कुछ भी अपने फेस पे नहीं लगाती हूँ।
तो इस समय इतना ज़्यादा धूल मिट्टी उड़ रहा है, तो इस तरीके से अगर आप अपने फेस को क्लीन करके कुछ भी अपने फेस पे लगाते हैं तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फेस वॉश करने के बाद भी पोर्स में धूल मिट्टी रहता है, तो अगर इस तरीके से आप अपने फेस को गुलाब जल से क्लीन करते हैं तो जो पोर्स में धूल मिट्टी जाके बैठ जाता है वो आसानी से क्लीन हो जाएगा। मैं अपने फेस को क्लीन कर ली हूँ। मैं अपने फेस पे लगा लूंगी, पतला लेयर ही लगाना है, ठीक है। इसको उतारना कैसे है आगे वीडियो में आप लोग को बताऊंगी, तो आप लोग वीडियो पर बने रहिएगा। इसका निकालने का तरीका थोड़ा सा अलग है। अगर आप भी दही की मदद से अपने फेस के रंग को गोरा करना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आज का होम रेमेडी बहुत आसान है, इसे आप यूज कर सकते हैं, आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपका स्किन जो भी टाइप का है आप इसे यूज कर सकते हैं, लेकिन तरीका सही होना चाहिए। आपको बहुत जल्द रिजल्ट देखने को मिलेगा आपके फेस पे, जिसके लिए मैं बोलती हूँ कि आप वीडियो पूरा देखा करिए, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी कि इसे बनाना कैसे है, कैसे लगाना है, किस तरीके से निकालना है। पूरी जानकारी जब आपको रहेगी तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसे लगाकर मैं छोड़ दूंगी 40 से 45 मिनट के लिए। आपको भी इतना ही टाइम देना है, कम से कम 40 से 45 मिनट ही आपको देना है। 40 मिनट हो गया है पैक लगाए हुए और ये सूख गया है, पूरा ड्राई हो गया है। जहाँ पतला पैक लगा था वहाँ पे बिल्कुल ड्राई हो गया है, या जहाँ थोड़ा सा मोटा हो गया था वहाँ पे गीला है। इसे मसाज करना है जिस तरीके से मैं मसाज कर रही हूँ। मसाज करने से क्या होगा कि आपके फेस पे जो डेड स्किन होता है आसानी से निकल जाएगा। अगर आपके फेस पे किसी प्रकार का दाग धब्बा है, झाइयां है, तो इस तरीके से मसाज करके जब निकालेंगे तो वहाँ का जो स्किन डार्क हो जाता है आसानी से रिमूव हो जाएगा। तो जो आपके फेस पे दाग धब्बा है धीरे धीरे लाइट होने लगेगा। अगर आपके पास टाइम होता है तो रोज शाम को आधा घंटा के लिए आप अपने फेस पे इसे लगा लीजिए। कोशिश करिए कि शाम के टाइम ही इसे लगाइए ताकि पूरी रात आपका स्किन रिपेयर होगा तो काफी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। मसाज बिल्कुल हल्के हाथ से करना है। दही में नेचुरल क्रीम होता है, अगर आप अपने फेस पे दही लगाते हैं आपको ऊपर से कोई क्रीम लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना कोई मॉइस्चराइजर लगाने की जरूरत पड़ेगी। दही में नेचुरल क्रीम होता है। अगर आप दही का पैक नहीं यूज किए हैं तो एक बार यूज करके देखिए, आपका स्किन इतना सॉफ्ट हो जाएगा, आपको इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा देखने के लिए। अगर आप नेचुरल चीजों का यूज अपने फेस पे करते हैं तो आपके स्किन पे लंबे समय तक खूबसूरती बनी रहेगी, आपका स्किन हमेशा जमा बना रहेगा। दो मिनट मसाज मैं कर ली हूँ और थोड़ा सा मैं फनी भी लग रही हूँ, तो आप लोग इग्नोर करिएगा।
तो मैं अपने फेस को ठंडे पानी से धुल करके आप लोग से मिलती हूँ। मैं अपने फेस को धुल करके आ गई हूँ। ठंडे पानी से ही फेस को धुलना है। अगर आपका स्किन ड्राई है तो आप मॉइस्चराइजर का यूज कर सकते हैं। अगर आपका स्किन ऑयली है तो आप अपने फेस पे कुछ भी ना लगाएं। अगर आपका कलर डार्क है और उसे आप थोड़ा सा लाइट करना चाहते हैं तो आप अपने फेस पे रोज दही आधा घंटा के लिए लगाइए, उसके बाद आप अपने फेस का कलर देखिएगा। ऐसा नहीं है कि आप कोई भी होम रेमेडी एक बार यूज किए और आप गोरे हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। उसे आपको रेगुलर बेस पे यूज करना होता है, उसके बाद आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। मैं जो भी होम रेमेडी आप लोग के साथ शेयर करती हूँ आपके किचन में आसानी से मिल जाता है, ज्यादा तामझाम करने की जरूरत भी नहीं होती है और आपके फेस पे काफी अच्छा रिजल्ट भी देता है। बस आपको थोड़ा सा मेहनत करना है, अपने हाथों से पैक तैयार करना है और उसे लगाना है। जब आप नेचुरल चीजों का यूज करना शुरू कर देंगे तो मार्केट के चीजों को आप भूल जाएंगे। मार्केट का क्रीम हुआ, मॉइस्चराइजर हुआ, कुछ भी आपको अच्छा नहीं लगेगा जब आप नेचुरल चीजों का यूज करना शुरू कर देंगे तो। तो अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।